Hello beautiful people, welcome to GS by AS. Pakistan cricket board के चीफ Ramiz Raja ने ये कहा है कि Pakistan Asia Cup से पुल आउट कर सकता है। आइए जानते हैं कि उन्होंने ऐसा क्यों कहा। दरअसल अक्टूबर के महीने में bcci चीफ जय शाह ने ये कहा कि इंडियन क्रिकेट टीम की सेफ्टी एंड सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए वो इंडियन क्रिकेट टीम को Pakistan में नहीं भेजेंगे। Pakistan इस साल Asia Cup होस्ट कर रहा है और इसी कॉन्टेक्स्ट में Ramiz Raja ने ये कहा, we won the rights fair and square, यानी कि उनको टूर्नामेंट होस्ट करने का राइट बिल्कुल सही तरीके से मिला और अगर india नहीं आता है तो वो ना आए। He further added that if the Asia Cup gets taken away from Pakistan, maybe we are the ones that pull out. 2009 में श्रीलंकन क्रिकेटर्स के ऊपर Pakistan में एक अटैक हुआ था। इस पर्टिकुलर अटैक के बाद आखिर कोई भी टीम क्यों जाना चाहेगी Pakistan के सरजमीन पर, खास करके इंडियन क्रिकेट टीम। Pakistan में जो टेररिस्ट हैं उनको इंडियन से अलग लेवल की प्रॉब्लम है, ये सब जानते हैं। और सब बात हटाइए, बहुत रीसेंट न्यूज़ है कि Pakistan तालिबान के सुसाइड बॉम्बर ने Pakistan की ही पुलिस को मार दिया और इस सुसाइड अटैक में 4 लोगों की मृत्यु हो गई। जब Pakistan के खुद के सिक्योरिटी पर्सनल्स Pakistan में सेफ नहीं है तो भला india टीम कैसे सेफ रहेगी। आपकी जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि Pakistan तालिबान और अफगानिस्तान तालिबान बिल्कुल दो अलग चीज़ें हैं। Pakistan तालिबान को खुद Pakistan ने ही इस्टेब्लिश किया था और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि सिर्फ इंडियन गवर्नमेंट या india के लोग Pakistan के टेररिज्म से परेशान हैं। आपकी स्क्रीन पर आप foreign travel advice United Kingdom का देख सकते हैं। ऑफ कोर्स यूके को india ने तो पैसे नहीं दिए हैं ना Pakistan का नाम टेररिज्म से जोड़ने के लिए। Every country in this world knows very well that Pakistan is associated with terrorism. Twin tower का अटैक, इतना बड़ा अटैक किसने करवाया? उसामा बिन लादेन। और वो मिला कहाँ? अबोटाबाद, Pakistan से। You just name the terrorist and वो Pakistan से एसोसिएटेड है। चाहे वो बड़ा सा टेररिस्ट हो या कोई बड़ा टेरर ऑर्गेनाइजेशन, लश्कर ए तैयबा, हिजबुल मुजाहिदीन या कोई भी, सारे Pakistan से एसोसिएटेड हैं। Amidst all this, if BCCI decides not to send Indian cricket team to Pakistan, then it is absolutely correct decision. Similarly, ये यूनाइटेड स्टेट्स का एक रिपोर्ट है टेररिज्म इन Pakistan के ऊपर, आप इसे पढ़ लीजिए। यहाँ भी Pakistan में हो रहे टेररिज्म के ऊपर बहुत अच्छे से विश्लेषण किया गया है।
pcb चीफ Ramiz Raja ने ये भी कहा था कि india अगर Asia cup खेलने pakistan नहीं जाएगा तो वो india जो होस्ट कर रहा है world cup next year उसे अटेंड करने pakistan टीम भी नहीं आएगी। यहाँ तक तो फिर भी डाइजेस्टेबल था कि ये एनिमोसिटी में बोल रहे हैं। What he further said was hilarious. He said who will watch World Cup in India without Pakistan? Like literally. पहले तो आप थ्रेट कर रहे हैं, उसके बाद जो है ऐसी statement भी दे रहे हैं। Asia cup जो कि आपके यहाँ हो रहा है उसमें ध्यान रखना चाहिए कि क्रिकेट टीम्स कौन-कौन सी है एशिया में। india है, pakistan है, अफगानिस्तान है, श्रीलंका और बांग्लादेश। श्रीलंकन इकोनॉमिक क्राइसिस के टाइम पे india ने जो सपोर्ट श्रीलंका को दिया है वो पूरी दुनिया जानती है। श्रीलंका मुश्किल में किए गए मदद को कभी भी भूल नहीं सकता है और india अगर क्विट करता है Asia cup को तो वो बिल्कुल खेलने नहीं जाएगा pakistan Asia cup को, और ऑलरेडी श्रीलंकन प्लेयर्स पे तो अटैक हो ही चुके हैं वहाँ पे। बांग्लादेश का तो क्या ही कहना, 1971 का liberation war, Bangladesh liberation war शायद ही कोई भूला है, ना india ना pakistan और ना बांग्लादेश। बांग्लादेश पहले ईस्ट pakistan ही था और पाकिस्तानी आर्मी ने अपने ही नागरिकों पर इस तरह के जुर्म ढाए हैं जिसका कोई जवाब नहीं है। मैं आपको सजेस्ट करती हूँ आप द चिल्ड्रन ऑफ वॉर नाम की एक डॉक्यूमेंट्री जो ऑलरेडी यूट्यूब पर पड़ी हुई है वो देखिए, आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि पाकिस्तानियों ने, पाकिस्तानी आर्मी ने बांग्लादेशी महिलाओं के साथ किस तरह की बर्बरता की है। And I am sure Bangladesh will never forget this, forget the help that India did at the time of crisis. Now coming to Afghanistan, because वही एक कंट्री है जो श्रीलंका, बांग्लादेश, india के बाद बची है एशिया में जो अच्छी क्रिकेट खेलती है, या फिर यूँ कहें जिसके पास एक क्रिकेट टीम है जेन्युइन, बिकॉज चाइना, मंगोलिया ये सब तो क्रिकेट टीम ही नहीं रखते हैं अच्छी जो इंटरनेशनल लेवल पे खेल पाए। तो मैं आपको बता दूं अफगानिस्तान के साथ भी pakistan की नहीं बनती है, ये वेरी वेल नोन फैक्ट है। और तालिबान ने जब टेक ओवर किया था अफगानिस्तान पर लास्ट ईयर, तो india वॉज द वन जिसने असिस्टेंस प्रोवाइड की थी अफगानिस्तान को। ट्रकों में वीट भर भर के india से अफगानिस्तान पहुंचाए गए थे और ब्लॉकेज किसने किया था? pakistan ने। pakistan ने कहा था कि वो भारत के भेजे हुए ट्रक pakistan के रास्ते के द्वारा अफगानिस्तान में नहीं पहुंचने देंगे। I am sure Afghanistan also remembers this. Ramiz Raja very well knows the importance of India. Pakistan Cricket Board can collapse if India wants, as ICC getting 90% funds from there. This statement was issued by Ramiz Raja. Pakistan cricket board collapse कर सकती है अगर india चाहे तो, ये बात इनकी खुद की कही हुई है और ये बात बिल्कुल सही है। मैंने नेटवर्थ लगा दिया है हर कंट्री के क्रिकेट बोर्ड का, आप देख सकते हैं india और pakistan में कितना ज़्यादा डिफरेंस है।
करंटली Pakistan में एक बहुत ज़्यादा बड़ा पॉलिटिकल टर्मोइल चल रहा है। In fact recent appointment of the army chief has created a new controversy. And इसमें क्या हुआ कि इंडियन आर्मी चीफ को प्रेज मिला कि कितने ज़्यादा पायस होते हैं इंडियन आर्मी चीफ्स। हमारे यहाँ india में इतना जो ट्रांसपेरेंट तरीके से हर कुछ चलता है, ये बिल्कुल Pakistan में नहीं होता है। इनके लेजिस्लेशन एंड एडमिनिस्ट्रेशन में पाकिस्तानी आर्मी का एक बहुत बड़ा रोल है। तभी तो जनरल बाजवा अपने सिक्स इयर्स के टेन्योर में एक बिलियनेयर बन गए। एंड जिस पाकिस्तानी न्यूज़ वेबसाइट ने इसको रिपोर्ट किया उसे 18 घंटों के लिए ब्लॉक कर दिया गया। Currently with the political turmoil and Pakistani Taliban that has issued a war, launched a war against Pakistan, Pakistan should focus on the welfare of its people. Flood के वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान ऑलरेडी हो चुका है। Rather than promoting animosity with India, अगर वो खुद को देखें, खुद के जनता के लिए काम करें, तो इससे ज़्यादा बेहतर उनके लिए कुछ नहीं होगा। Well, this was it from my end. आप अपने व्यूज़ कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें। Consider subscribing the channel and liking the video. Goodbye, जय हिंद।